Hello everyone, welcome to IAS point. और आज हम लोग यहाँ पे जो अपनी लक्ष्मीकांत की बुक से अभी हम लोग सिक्स एडिशन की जो बुक है, दैट मीन्स न्यू एडिशन जो आया है, तो उससे हम लोग कुछ चैप्टर्स हैं जिनको कवर कर रहे हैं, राइट। तो इसमें से हम अभी बात कर रहे हैं किसमें, कुछ हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैं तो उन पे चर्चा कर रहे हैं। मैंने कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी जितनी भी है हमारी, मैंने आपको लिखवा दिया पहले ही कि वो कौन-कौन सी है। मैं एक बार फिर रिकॉल करा देती हूँ क्योंकि ये हमारे लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। देखिए ये सारी जितनी भी आपको दिख रही हैं, राइट, जो उनकी भी न्यू क्लास हो उनके लिए बता रही हूँ। तो आपको क्या करना है कि ये आपके एग्ज़ाम के लिए, UPSC के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, इसके अलावा आप स्टेट पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है, और अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उतना ज़्यादा नहीं, बट कुछ एग्ज़ाम मतलब कि ऐसे कुछ एग्जामिनर होते हैं जो कि पूछ लेते हैं, तो आपको छोटी मोटी बातें पता होनी चाहिए। लेकिन हम यहाँ पूरा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे। तो आपको क्या करना है, और आप में से जो M P P C, M P P S C वाले हों उनके लिए तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा कि ये जितने भी कमीशन हैं, अभी तो ये सिर्फ हम संवैधानिक आयोग की बात कर रहे हैं, इसके बाद गैर संवैधानिक भी आएंगे, वो भी शामिल है, उन सबको हमें पढ़ना है, राइट। तो इसमें से हम लोग इसमें जो पढ़ रहे हैं इसको ध्यान दीजिएगा और ध्यान से पढ़िएगा, और साथ साथ जो सबसे ज़रूरी काम करना है आपको, तो एक रफ और पेन लेके बैठना है जहाँ पे भी आप लिख रहे होंगे, और जितना मैं बोलती जाऊँ पूरी किताब नहीं, जितना हम बोले उतने कि आप नोट्स बनाते जाइएगा। हालांकि मैं कोशिश करूँगी कि सारी चीज़ें आपको क्लास में ही याद करा दूँ, बट फिर भी लंबे टाइम तक हमें याद ये चीज़ें याद रखना है तो वो हमारे माइंड से स्किप भी हो जाती है, तो आप नोट्स बनाए रहेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। बार बार आपको वीडियो किताब नहीं खोलनी पड़ेगी कि हम जाके वीडियो देखें या किताब खोल के पढ़ें, आपकी नोट्स में वो प्रॉपर चीज़ें मिल जाएंगी, राइट। सो हम यहाँ पे इलेक्शन कमीशन की बात कर चुके हैं। इलेक्शन कमीशन का एक बार मैं मोटा मोटा उसका खाका बता देती हूँ क्या क्या था उसमें। इसका गठन कब हुआ था, तो 25 जनवरी 1950 को गठन हुआ। उसके बाद ये स्थायी और स्वतंत्र निकाय है, ये तो आपको पता ही है। आर्टिकल कितना है, तो आर्टिकल 324 से 329 तक बात की गई थी। इनके हेड की जो हेड होते हैं या अन्य सदस्य होते हैं तो इनकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति। और हेड और अन्य सदस्य मिला के कुल कितने मेंबर होते हैं, ये कैसा निकाय है, तो ये एक बहुसदस्यीय निकाय है, जहाँ पे बहुसदस्यीय का मतलब 10 12 15 मेंबर नहीं होते हैं, यहाँ पे ओनली 3 मेंबर्स होते हैं। और मैंने बताया था कि 1989 तक क्या था, यहाँ पे एक ही सदस्यीय निकाय था। फिर क्या हुआ कि यहाँ पे इसके उन्नीस सौ नवासी के बाद से दो सदस्यीय तीन सदस्यीय निकाय किया गया, लेकिन उन्नीस सौ जब आता है नब्बे, वहाँ पे फिर से उसे हटा दिया गया, एक सदस्यीय कर दिया गया। तिरानबे में फिर से तीन सदस्यीय किया गया और तब से ये आज तक तीन सदस्यीय निकाय ही चल रहा है। तो ये आपको चीज़ें याद रखनी है। और उसके बाद इन्हें पद से यदि हटाना है तो कैसे हटाया जाएगा, तो उसी हिसाब से हटाया जाएगा जिस हिसाब से सुप्रीम कोर्ट के किसको, न्यायाधीश को हटाया जाता है। तो अब यहाँ पे जो बात आती है ना कि ये तो हमने देख लिया कि यहाँ पे हटाना है इसे तो कैसे हटाया जाएगा। लेकिन देखो, सबसे बड़ी बात होती है कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश या मुख्य न्यायाधीश, तो इसमें आपको याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को जिस तरीके से हटाया जाता है उसी तरीके से इनको भी हटाया जाएगा। और इनका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दिल्ली पे है। चुनाव किसका किसका ये कराते हैं? तो आपका राष्ट्रपति का हो गया, राज्य की विधानसभाओं का चुनाव हो गया, उपराष्ट्रपति का चुनाव हो गया, संसद का चुनाव हो गया, यही कराते हैं। कौन? निर्वाचन आयोग। लेकिन जब पंचायतों और नगर निगमों की बात आएगी तो वहाँ पे चुनाव कौन कंडक्ट कराएगा? तो वहाँ पे चुनाव कराने वाले होते हैं राज्य निर्वाचन आयोग बनाया जाता है और वो चुनाव कराते हैं। आई होप कि इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी और आपने जो पहले वीडियो आया था वो सारी चीज़ें कवर कर ली होगी। आज हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे UPSC यानी कि Union Public Service Commission, और इसके बारे में हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं। देखिए हिंदी और इंग्लिश, तो यहाँ पे ये जो इंग्लिश स्लाइड दिख रही है आपको कंफ्यूज या परेशान नहीं होना है, हम प्रॉपरली पूरा हिंदी में पढ़ा रहे हैं और पूरा हिंदी में लिखवा भी रहे हैं, तो आपको बस ध्यान से सुनते जाना है और लिखते जाना है। तो अब बात करें यहाँ पे UPSC की, जिसकी आ, बहुत से लोगों का आप सबका यही होता है, ड्रीम होता है कि हमें एक बहुत गजटेड पोस्ट मिले, हम इसकी तैयारी करें। तो इसके लिए आप UPSC कहते हो कि हम UPSC एस्पिरेंट है, तो बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें से भी ये एक संस्था है, कई सारे एग्जाम कंडक्ट कराती है। मैं कई बार बोल चुकी हूँ यहाँ पे, चाहे हम में ड्रीम होता है ना कि हम आईएएस बनेंगे, आई आईपीएस बनेंगे, आईएफएस बनना है या कुछ भी, मतलब जितने भी ये एग्ज़ाम कराते हैं तो वहाँ से ये नहीं कि UPSC कर UPSC बनना है या UPSC करना, नहीं जी, आ, उसमें से एक ही पोस्ट आपको मिलने वाली है और उस पोस्ट के लिए आप प्रॉपर तैयारी करते हैं और वहाँ पे जाते हैं। कुछ लोगों का आपने सुना होगा कि हमारा आईपीएस में हो गया, लेकिन हमें तो आईएएस चाहिए था, तो देन हम नेक्स्ट अटैम्प्ट देंगे और फिर देखते हैं कि शायद रैंक अच्छी आ जाए तो आईएएस मिल जाए। तो ये UPSC के तहत ही होता है, ठीक है। तो UPSC सिर्फ आप में से कुछ अभी गोलो टाइप के होंगे, <laughs> गोलों को मतलब कि अभी कुछ न्यू स्टूडेंट होंगे जो सोच तो रहे हैं लेकिन है क्या चीज़ ये नहीं पता, तो ध्यान से सुनिएगा कि ये एक आयोग है जो कई सारे एग्जाम कंडक्ट कराती है, उनमें से आपका ड्रीम क्या बनना है वो आप डिसाइड करते हैं और फिर आपकी रैंक डिसाइड करती है कि भाई आपने एग्जाम दिया, कौन सी रैंक आती है, कैसी आती है। यदि वन से हंड्रेड तक आते हो आप तो आपको प्रॉपरली आईएएस मिलेगा, नहीं आते हो तो फिर आईपीएस या आईएफएस जैसे पोस्ट आपको मिलते हैं। UPSC हालांकि सीडीएस का भी, एनडीए का भी और भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है।
राइट। तो इस पे थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। तो देखिए अब हम यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले जो बात आती है कि UPSC का फुल फॉर्म क्या होता है, Union Public Service Commission यानी कि संघ लोक सेवा आयोग। ये जो हुआ था, आपको पता हो कि हमने जब हिस्ट्री पढ़ा या कि इसके हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जाते हैं तो उसमें बताया गया था कि 1919 के अधिनियम से, ठीक है, जो 1919 का यानी कि अठारह सौ तिरपन में तो ये बात कह दी गई थी कि हम क्या कर सकते हैं, मतलब कि भारतीयों के लिए UPSC का रास्ता खोल दिया गया था। ये आईसीएस करके पहले होता था, तो वहाँ पे UPSC का रास्ता तो खोल दिया गया था कि भारतीय अब यहाँ पे शामिल हो सकते हैं, बस खोल दिया गया था, ठीक है। पूरा इंग्लिश से था, लंदन में पेपर होता था, इतना ज़्यादा कोई कर नहीं पाता था। लेकिन फिर क्या हुआ कि 1919 में इसे पूरे तरीके से प्रॉपरली एक अधिनियम वगैरह बनाया गया और जो कि 1919 के अधिनियम के तहत ही ये एक ली कमेटी का गठन किया गया था, ली आयोग का। कभी-कभी इसमें आयोग भी पूछ लेता है, तो ली आयोग था। और ये कब पूरा अच्छे तरीके से पारित हुआ या कब ये अस्तित्व में आता है, तो 1 अक्टूबर 1926, ठीक है, 1919 के अधिनियम के तहत बात की गई थी, ये याद रखना आपको, जो ली कमेटी बनाई गई थी। और ये कब पूरा जो अधिनियम बना था वो पूरा एक्ट वगैरह बन के आता है हमारे सामने, तो वो हमारे सामने देखने को मिलता है कब, 1926 को, 1 अक्टूबर 1926। ये याद रखना है आपको कि इस टाइम से UPSC जो है पूरे भारतीयों के लिए और हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में यहाँ पे आपको अवेलेबल हो चुकी थी। इसके बाद तो ये बन तो चुका था, लेकिन यहाँ पे यदि इसे हम बात करें कि संवैधानिक दर्जा कब दिया गया था, तो संवैधानिक दर्जा इसे दिया गया था 26 जनवरी 1950 को, ठीक। तो निर्वाचन आयोग भी आप देख चुके हो कि 1950 25 जनवरी को इसका गठन हुआ था। UPSC निर्वाचन आयोग से पहले गठित कर दी गई थी 1 अक्टूबर 1926 के इस अधिनियम के तहत। भारत शासन अधिनियम जो आता है 1919 का, उसके तहत ली कमेटी का गठन किया गया था और फिर उसी के तहत ये आपका पारित होता है जब, तो 1 अक्टूबर 1926 याद रखिएगा, राइट। अब आता है कि एक ऐसा निकाय है, देखिए यहाँ पे पहले बताया गया है आपको कि ये एक इंडिपेंडेंट यानी कि स्वतंत्र और स्थायी, जैसे हमने बात की थी कि निर्वाचन आयोग भी क्या है, स्वतंत्र और स्थायी निकाय है, वैसे ही UPSC भी स्वतंत्र संवैधानिक निकाय या संस्था है, इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, राइट। उसके बाद आता है यहाँ पे कि ये कौन से पार्ट में है या कौन से आर्टिकल में आती है, तो इसका पार्ट नंबर जो आपका है वो कितना है, तो यहाँ पे भाग 14, निर्वाचन आयोग कहाँ पे आया था भाई, भाग 15 में आया था, ठीक है। तो और UPSC कहाँ पे आ रहा है, भाग 14 पे आ रहा है।
आर्टिकल इसके लिए कितने हैं? 315 से लेके 323 तक। निर्वाचन आयोग में हमने 324 से तीन सौ उनतीस तक बात की थी, भाग 15। लेकिन हम UPSC की बात करेंगे तो भाग 14 आएगा, 315 से लेके 323 तक। सबको ना थोड़ा तुलना कर करके उसका कंपेयर कर करके याद करा करिए तो चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाती हैं कि निर्वाचन आयोग, UPSC, इनमें क्या-क्या थोड़ा बहुत डिफरेंसेस है, तो वो हमें और अच्छे तरीके से याद रखती है। जैसे मैंने अभी बताया कि आपने जब यहाँ पे UPSC का पढ़ा कि पार्ट 14 में आता है, तो वहीं पे आप फटाफट ये नज़र दौड़ाओ कि फिर पार्ट जो हमारा 15 है, 16 है या 13 है, उनमें क्या आता है, तो फिर आपको पता चलेगा कि अच्छा अच्छा ये आता है, तो आप कंफ्यूज नहीं होगे एग्जाम टाइम में। तो यहाँ पे भाग 14 में क्या आ रहा है, UPSC आ रहा। ऑब्वियसली कि पहले गठित हो चुका था तो पहले भाग होगा, और फिर उसके बाद जब भाग पहला होगा तो आर्टिकल भी इनमें पहले रखे जाएंगे 315 से 323 तक, और यही स्टेट पीसीएस के लिए भी आर्टिकल होगा, भाग भी यही होगा 315 से 323 तक, ठीक है। और निर्वाचन आयोग के लिए तो आपको पता चल चुका भाग 15 था, और यहाँ पे क्या था 324 से 329 तक। अब बात आती है आगे कि इनमें सदस्य कितने होते हैं। इनके सदस्यों की यदि हम बात करते हैं तो इनमें आप देखोगे कि जो मेंबर्स होते हैं वो कितने होते हैं, 9 टू 11 मेंबर, राइट। यहाँ पे जो बताया गया है कि यहाँ पे एक तो हेड होता ही है, एक चेयरपर्सन होगा तो एक हेड होगा, और उसके अलावा जो अन्य सदस्य होते हैं, अन्य सदस्यों में से हेड को मिला के भी 9 से 11 सदस्य हो सकते हैं। UPSC में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, यही स्टेटमेंट बना हुआ था। तो आपको याद रखना है कि इसमें कितने सदस्य हो सकते हैं, तो एक चेयरपर्सन, चेयरपर्सन को मिला के 9 से 11 सदस्य हो सकते हैं। कोई एग्जैक्ट नहीं है कि होंगे ही, ये राष्ट्रपति पे डिपेंड करता है कि वो कितने सदस्य यहाँ पे ला के रखते हैं, बट हाँ ये 9 से 11 सदस्य के अंदर ही होंगे, इससे ज़्यादा या कम नहीं हो सकते। कम तो हो ही सकते, ज़्यादा नहीं हो सकते, आपको याद रखना है ये बातें। अब आता है मैंने राष्ट्रपति का, इनकी नियुक्ति कौन करता है? इनकी नियुक्ति करते हैं आपके जो यहाँ पे राष्ट्रपति महोदय होते हैं, तो प्रेसिडेंट सर जो होते हैं इनकी क्या करते हैं, नियुक्ति करते हैं। और इनका त्याग भी जो होता है वो त्याग पत्र भी अपना राष्ट्रपति को ही सौंपते हैं। और यहाँ पे देखो राष्ट्रपति ऐसा नहीं है कि इनको जब चाहे निकाल देंगे, इतना ज़्यादा वो नहीं है, लेकिन ठीक है कि राष्ट्रपति ये करते हैं कि हाँ इनकी नियुक्ति करना है। राष्ट्रपति के पास ये पावर होती है कि कितने लोगों को नियुक्त करें, कितने को ना करें, वो उनके पास इतना अधिकार होता है, ठीक है। लेकिन उनको हटाने के लिए एक विशेष प्रोसेस होती है और उस प्रोसेस के तहत हटाया जाएगा, ऐसे नहीं हटाया जाएगा। और यदि UPSC का हेड जो है या सदस्य हैं त्यागपत्र देना चाहते हैं तो किसे देंगे, राष्ट्रपति के नाम पे संबोधित करेंगे अपना त्यागपत्र, राइट। अब आता है कि इनकी जो टाइम पीरियड होता है वो कितना होता है।
बिल्कुल सेम है निर्वाचन आयोग का और इनका। छः साल, देखो तीन हैं का जो हमारे आयोग, उनके लिए ये एज सेम है। एक तो हो गया इलेक्शन कमीशन के हेड, एक हो गए आपके UPSC का और एक हो गए कैग। इनके लिए सेम है क्या, छः वर्ष या पैंसठ वर्ष। हेड की बात कर रहे हैं, निर्वाचन आयोग में आपने देखा कि जो अन्य सदस्य हैं तो उनकी छः वर्ष या बासठ वर्ष की एज बताई गई थी, ठीक है। तो हम हेड की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे इनके सदस्यों की संख्या कितनी है, छः वर्ष या पैंसठ वर्ष। तो UPSC के सदस्यों की संख्या कितनी है, छः या पैंसठ। और मैंने ये छः पैंसठ का कॉन्सेप्ट बता दिया है, तो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु कंप्लीट होने पर, तो प्लीज़ जो भी पहले के वीडियो नहीं देखे आप देखिए तो चीज़ें समझ में आएंगी, राइट। अब हम बात करते हैं इनके वेतन भत्ते की। इनके वेतन भत्तों को यदि देखा जाए तो कहाँ पे या कौन देता है, तो वेतन भत्ते जो होते हैं भाई इनको किससे दिया जाता है, तो जो हमारे भारत सरकार की संचित निधि से इनको वेतन भत्ते दिए जाते हैं, ठीक है। किससे वेतन भत्ते दिए जाते हैं, तो भारत सरकार की जो संचित निधि है उससे इनको वेतन भत्ते दिए जाते हैं। और सबसे ज़रूरी बात, बिल्कुल गांठ बांध लीजिए कि यहाँ पे इन ये जो है UPSC के हेड होते हैं या सदस्य होते हैं, ये क्या कर सकते हैं, दूसरी बार UPSC के हेड या सदस्य जो एक बार बन चुका है वो दूसरी बार नहीं बन सकता है। वो राज्य पीसीएस का अध्यक्ष या सदस्य बन सकता है, लेकिन वो UPSC का दूसरी बार यहाँ पे रिजॉइन नहीं कर सकता है। ये आपको याद रखना है कि दूसरे कार्यकाल के लिए वही मेंबर योग्य नहीं होगा। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है और इसको आपको बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से जितने स्ट्रिक मार्क लगाना चाहे आप लगा लें कि ये दूसरी बार UPSC के लिए नहीं नियुक्त होगा, राज्य के लिए जो राज्य लोक सेवा आयोग है उनके सदस्य या अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हो सकता है, बट UPSC के लिए नहीं होगा। और संविधान में इनके लिए कोई पर्टिकुलर योग्यता की बात भी नहीं की गई है, बट हाँ एक क्राइटेरिया रखा गया है कि कम से कम दस वर्ष तक वो भारत सरकार के तहत काम कर चुका हो बंदा जिसको यहाँ पे नियुक्त किया जा रहा है। लेकिन ऐसा आपसे स्टेटमेंट बना के दे दिया जाए कि UPSC के अध्यक्ष या सदस्यों के लिए ये ये योग्यता होती है कि वो मतलब इतने वर्षों तक काम करे, इतने वर्षों तक ये करे वो करे दुनिया भर का, तो ऐसा कुछ नहीं है, या ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए, कुछ भी नहीं है। एक बस अपने से कि चलो ठीक है दस वर्षों तक भारत संविधान में नहीं वर्णित है, बस अपने से ये बनाया गया कि दस वर्ष तक मिनिमम की भारत सरकार के अधीन ये काम कर चुका हो बंदा, और उसी को हम यहाँ पे नियुक्त करेंगे, हम नहीं राष्ट्रपति महोदय करेंगे, ठीक है। अब आते हैं आगे, थोड़ा सा इनके जो कुछ इम्पोर्टेंट आर्टिकल है इनको आप लोग ध्यान से देखिए, और ये जो बातें इसमें की गई हैं तो आपको देखो इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, और जितनी बातें हैं या जो एग्जाम में पूछी जा सकती है वो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। और ओवरऑल आपको ये चीज़ें क्लियर हो जानी चाहिए। थोड़ा सा दो चार चीज़ें और नोट कर लीजिए यहीं पे। इसमें जो पूछा जाएगा सबसे फर्स्ट जो UPSC के हेड थे वो कौन थे, तो वो थे आपके कौन, रोज बार्कर। पहली बार जो हेड बनाए गए थे, तो ऑब्वियस है कि 1926 था ना, 1926 में अंग्रेज ही रहेंगे वो होंगे, और अंग्रेजों के सामने हमारी कहाँ चलती थी। तो 1926 में ये थे रोज वारकर हेड बने थे, पहले हेड बने थे। पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी UPSC की? तो पहली जो वुमेन हेड बनी थी वो कौन थी? तो वो थी रोज मिलन वेथू। रोज वारकर पहले हेड थे वुमेन वुमेन दोनों में ही, और पहली महिला हेड जो बनी थी तो वो थी रोज मिलन वैथू करके थी, ठीक है। तो इन दोनों के नाम आपको याद रखने, रोज रोज से ही आते हैं दोनों के नाम, तो याद रखने। अब आता है यहाँ पे कि अब हम बात करें इसमें से कुछ जो इनके आर्टिकल्स हैं, तो आर्टिकल पे क्वेश्चन पूछते हैं, तो तो इसमें आर्टिकल में क्या-क्या बातें की गई हैं। सबसे पहले आर्टिकल नंबर ये सुनना नहीं है, लिखना, ठीक है। तो आर्टिकल जो है आपका 315, 315 आर्टिकल में बताया गया है यहाँ पे कि जो हमारे संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग हो गए। क्या बताया गया है यहाँ पे, एक public service commission for the union and for the states, यानी कि संघ और राज्यों के लिए क्या होगा, एक यहाँ पे लोक सेवा आयोग होगा। अभी मैंने बताया था ना कि राज्य लोक सेवा आयोग भी इसी इत-, इतने ही भाग और आर्टिकल के अंदर ही आने वाला है, तो एक आपका बर्डन कम होगा कि वो नहीं याद करना पड़ेगा। तो 315 में ये बताया गया। 316 में क्या बताया गया है कि जो हमें सदस्यों की नियुक्ति व कार्यकाल, इनके अपॉइंटमेंट की जो बात है और जो भी इनके कार्यकाल की बात है वो इसमें 316 में बताया गया। 317 बात का, क्या करता है कि लोक सेवा आयोग के सदस्य की बर्खास्तगी या निलंबन, ठीक है। तो 315 में इनके बर्खास्तगी, रिमूवल की बात की जाती है, इनके निलंबन की बात की जाती है जो सदस्य या हेड है। और 318 की बात की जाए तो पावर टू मेक रेगुलेशंस, यानी कि आप देखोगे कि सदस्यों एवं कर्मचारियों की सेवा शर्तों संबंधी नियम बनाने की जो शक्ति होती है इनको मिली हुई होती है 318 के तहत। किसको? सदस्यों एवं कर्मचारियों की जो सेवा शर्तों संबंधी नियम बनाने होते हैं उनकी शक्ति 318 आर्टिकल के तहत मिली होती है। अब आते हैं यहाँ पे 319। 319 में क्या बताया गया है कि आयोग के सदस्यों द्वारा सदस्यता समाप्ति के पश्चात पद पर बने रहने पर रोक, यानी कि जो आयोग के मेंबर्स हैं उनमें क्या किया जाएगा कि जब भी उनकी सदस्यता समाप्ति हो जाती है और उसके पश्चात भी वे पद पर बने रहे नहीं रह सकते हैं, यानी कि देखो कार्यवाहक अध्यक्ष हो सकते हैं, लेकिन यदि उनका कार्यकाल समाप्त हुआ, 6 वर्ष या 65 वर्ष पूरे हुए, फिर वो उस पद पर नहीं बने रह सकते हैं, ये 319 कहता है, राइट। अब आता है 320। 320 आप देखेंगे तो यहाँ पे हमारा जो functions of public service commission बताया गया है, यानी कि इसके कार्य की बात की गई है। और 321 बात करता है लोक सेवा आयोग कार्यों ए, का जो विस्तार है इसके या इसके शक्ति की बात की गई है। और 300 जो आपका 22 आता है, 322 में क्या बताया गया है, तो 322 में हमारे लोक सेवा आयोग का खर्च बताया गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो एक्सपेंसेस हैं और पब्लिक service commission, चाहे स्टेट का हो चाहे आपके सेंटर वाला हो, यानी कि UPSC हो चाहे स्टेट पीसीएस हो, इनके खर्च वगैरह की बात कहाँ पे की गई है, 322 में की गई है, 323 में की गई है। लोक सेवा आयोग के प्रतिवेदन की बात कहाँ पे की गई है या reports of the public service commission, ये बात की गई है आपके किसमें, 323 में। देखिए ये चीज़ें एक बार में नहीं याद होंगी, आपको बार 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 प्रैक्टिस करना होगा और तब जाके ये आपके दिमाग में बैठेंगी। और आर्टिकल जितने भी हैं आपके लिए ज़रूरी हैं, सो आप याद करें तो बेहतर होगा। और बिना रिवाइज के कुछ नहीं होता है, तो रिवाइज करिए और जब करेंगे तभी आप इसे अच्छे तरीके से आ, मतलब जब भी पेपर देने जाएंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी और आप आसानी से कर पाएंगे। और यदि आपने एक बार पढ़ा और सोचा चलो हो गया, बनता है क्या करना हमें, तो वो बनता है क्या करना है हमें आ, पता तब चलता है जब एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं और फिर लगता है यार पढ़े तो थे, इसका आंसर क्या होगा, ये होगा कि ये होगा, बिल्कुल पढ़े थे हम, एक बार रिवाइज कर लेते तो बन जाता। तो ऐसा वाला फिर पछतावा काय को रह जाए, इसलिए पढ़िए और रिवाइज करिए और नोट्स साथ साथ बनाते जाइए। हम लोग अपना जो टाइम है यहाँ पे 15-20 मिनट 30 मिनट देते हैं, इसलिए नहीं देते हैं हमें कोई पेमेंट नहीं मिल रही है, इसलिए नहीं दे रहे हैं हमें कोई शौक़ है। हाँ ये है कि आप लोगों की थोड़ी बहुत जो नहीं और कहीं से जिनको चीज़ें नहीं समझ में आ रही उनको बेहतर तरीके से अ, समझाने के लिए या उनको जो कहीं से मिल नहीं पा रहा कुछ उनके लिए कि थोड़ा बहुत यदि उनकी हम हेल्प कर सकते हैं तो करनी चाहिए। और यदि इसमें से भी आपको लग रहा होगा कि अरे ये तो यूट्यूबर है, ये तो ऐसे है, देखो हमने आ, हम लोगों की कभी डिमांड नहीं है कि आप लाइक करो, शेयर करो, कुछ भी करो, कुछ भी मत करो, चुपचाप अपना जो पढ़ा रहे हैं उतना पढ़ लो आप लोग, उतना ही बहुत है। यदि एक भी बंदा पढ़ लेता अच्छे से तो हमारे लिए उतना ही बहुत होगा, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा ध्यान से पढ़िए और कोई भी टीचर बुरा नहीं होता, एक बात याद रखिएगा कि कोई भी टीचर यदि है वो बुरा नहीं होगा, आपको वो चीज़ें बेहतर से बेहतर प्रोवाइड कराने की कोशिश करेगा ही। हम नहीं कहते हमसे पढ़ो, आप किसी भी एक टीचर को आप पकड़ो और उसी पर उसी को फॉलो करो। वो क्योंकि जो चीज़ें लिखी हुई हैं, जो अटल सत्य है, इतिहास कौन बदल सकता है बताइए। इतिहास में लिख दिया गया है कि भैया अकबर का टाइम पीरियड इतने से इतना तक था, तो क्या आप बदल सकते हैं? नहीं बदल सकते। क्या मैं बदल सकती हूँ? नहीं बदल सकती। मैं कितना भी अच्छा पढ़ाऊँ, कोई कितना भी खराब पढ़ा रहा है, लेकिन वो भी बताएगा कि अकबर का टाइम पीरियड वही था जो मैं बता रही हूँ, क्योंकि वही किताब में लिखा हुआ है। कोई तीसरा तीसमा खान आ जाए वो भी यही बताएगा कि ये इतने से इतने तक ही था। तो इसलिए हर जगह जाने से बेहतर है कि एक जगह रहिए और अच्छे तरीके से बार-बार उसी चीज़ को रिकॉल करिए और देखिए फिर उसका रिजल्ट क्या आता है। एक किताब को 10 बार पढ़ेंगे तो रिजल्ट ऑब्वियसली अच्छा आएगा, लेकिन 10 किताबों को एक एक बार पढ़ेंगे, किताबों में लगभग कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत चीज़ें छोड़ के वही लिखी होती है, तो एक सब्जेक्ट के लिए 15-20 किताब पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, 15-20 टीचर ढूंढने का कोई फ़ायदा नहीं है यदि हमें सच में कुछ करना है।
और यदि नहीं करना है, यही है कि भैया हमको जज करना है, फिर लोगों को बताना कि उस टीचर के पास जाओ ऐसे थे, उस टीचर के पास जाओ वैसे थे, तो ऐसे में फिर आप एक एडवाइज़र के रूप में काम करते रहिएगा, क्या दिक्कत है। तो इसलिए थोड़ा सा आप लोग स्थायित्व तो बना के रखिए और बस बस पढ़िए अच्छे तरीके से और कुछ नहीं। सो ऑल द बेस्ट और आई होप कि बातें समझ में आ गई होंगी, थोड़ा बहुत आपके दिमाग में घुस गई होंगी और नहीं छपी हैं तो आप बता सकते हैं। और ये जो चीज़ें हम पढ़ा रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आप बताइए, ठीक है। हम अच्छे तरीके से और अच्छे तरीके से करने की कोशिश करेंगे और फिर मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।